आज हम डिस्कस करने वाले हैं। भेरे गोड इबниग। Countable और Uncountable Nouns के बारे में। तो Countable कर्द क्या होता है? गड़नी संग्याएं। मतलब ऐसी संग्या हैं जिनको आप गिन सकते होने, क्या कहेंगे? Countable और Uncountable क्या होगे जिनको आप नहीं गिन सकते हैं। कि शुरू करते हैं काउंटेबल नाउन इसका मेंस देख लें पहली डेफिनिशन देखेंगे काउंटेबल नाउन्स आर दे नेम ऑफ प्यूपिल एनिमल्स एंड ऑब्जेक्ट डैट कैन काउंट मतलब हर एक वो संग्या जिसे आप काउंट कर सकते हैं जैसे लोग हो गया ज फटीत को नाउन इसे लिए जैसे बॉइं हो गया बॉय हो गया कैट कैट यहां पर नंत करें बॉइं कवापाइक्ट पढंसे नाउन है नाउन के 5 टाइंस थे उनमें से बॉइंक वाइक की बारे मैं बढता सथा बताइक बोई प्यूब ऑन सओने डूम में बिटाoking अग औ प्रॉपर नाउन नो जैसे राम किसी का नाम है तो यह क्या होगा प्रॉपर नाउन होगा वह किसी का नाम नहीं होता so you cannot say that it is a proper noun it is a it is not a proper noun give me correct answer give me correct answer common noun yes common noun is the correct answer बेल्कुल सभी है common noun है यह boy और boys तो देखिए common noun तो कहने का मतलब count table noun कि सीरीज में आएगी common noun को हम count table noun कहेंगे हर एक वो common noun जिनको आप count कर सकते हैं या यह याद रखें कि common noun को हम count कर सकते हैं यानि common noun common noun कि सीरीज में आएगी count table noun में अब एक example में लेता हूं जैसे लिख दूँ students s-t-u-d-e-n-t-e-s-d-e-n students चली बताए इस्टूदेंट्स कैसी नाउन है बताए प्रापर है common है collective है और abstract है या material बिस टाइप नाउन इजा इस्टूदेंट्स बताए गिम में अंसर यहां पर देखिए इस्टूदेंट्स क्या है common noun है ध्यान रखिएगा common noun जितनी भी होते हैं उन्हें किस सीरीज में रखेंगे count table noun में यानि boy, boys, cat, cats यह सभी क्या है common noun है ठीक है तो count table noun में क्या क्या आता है यह ध्यान रखें count table noun में collective noun और common noun को रखा जाता है ठीक है फ़र यह देखिए मैं सीरीज में रख दिया हूँ पहले से लिखके रखा हूँ common noun और collective noun को collective noun कौन से होते जैसे army, a, r, m, y, army क्या है collective noun है तो collective noun होने के कारण, army क्योंकि collective noun है तो collective noun, army को तो आप गिन सकते हो, arm forces होता है, ठीक है, तो arm forces होता है, इनको हम count कर सकते हैं, तो count होने करण क्या है, collective noun सभी countable noun होती है, और common noun भी क्या होती है, countable noun, army एक collective noun है, समूब आचक संगया है, जैसे cattle यानिमवेसी होता न, cattle भी क्या हो जाएगा, c-a-t-l-e, cattle भी क्या होगा, collective noun और common noun, collective noun और countable noun दोन होगा, ठीक है, जैसे लेलें class, c-a-s, कल मैं पढ़ाया भी था, collective noun के काफी सारे example दे थे, class एक collective noun है, क्योंकि इसमें क्या होता, बच्चों का, class नहीं कख्षा होता न, तो class में काफन होता है, students का group होता है, यह क्या हो जाए, collective noun होगा, collective noun के साथ, क्योंकि students जो होते हैं, सभी को आप count कर सकते हो न, तो count होने के कारण collective भी है, और countable भी है, ऐसे common में जैसे cat क्या है, common noun है, और बिल्लिया आप गिन सकते है, cat हो चाए, cats हो, दोनों के आप count कर सकते हो, तो यह याद रखना है, common noun की group में क्या क्या आता है, common noun और collective noun, जितने भी collective और common noun होंगे, वो सभी क्या होंगे, countable noun होंगे, ठीक है, next, uncountable noun देखिए, uncountable nouns are the name of things which cannot be count, ऐसी बस्त हुए है, जिसको आप नहीं गिन सकते हो, उन्हें क्या कहेंगे, uncountable noun, लिखना, we cannot count, मतलब हम नहीं गिन सकते है, ठीक है, अब हम नहीं गिन सकते है, मतलब पहले example क्या हो जाएगा, आपका water, अब water कैसी noun है, anybody can give me answer, which type noun is a water, give me, give me answer first, and anybody can give me answer, water, which type noun is a water, are you hearing me, क्या आप मुशे सुन रहे हैं जल्दी बताइए, water किस प्रकार की noun है, कल मैंने आपको पढ़ा था, इससे पहले वाली वीडियो में, material noun, good, अब देखिए, water क्या है, material noun है, एक और noun में हैं ले रहा हूं, honesty, h-o-n-e-sty, h-o-n-e-sty, honesty किस type की noun है, बताईए, जल्दी से, जल्दी से answer दीजिया, दिया करिये, material noun तो water थी, honesty बताईए, which type noun is honesty, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है, पुस्पैन जी, आगे बताईए, honesty किस प्रकार की noun है, यदि आप continue class ले रहे हो, आपको मैं कुछ सिखा रहा हूं, तो आपको सही answer करना पड़ेगा, और stack noun, good, very good, देखें अगर मालीजे किसी की video clean नहीं आ रही है, तो आपको video quality में जाना है, तीन बटन रहते हैं न, video के आपके right thumb पे देखेंगे, सबसे उपर, तो तीन बिंदू रहते हैं, उनमें क्लिक करिएगा, और video quality आपको बढ़ा लेना है, ठीक है, 360 है, 360 कर लेना है, क्या था कि सम स्टुएंट्स के mobile में कल कुछ हीरर पाए गये थे, जिस कांट्स उनको video clean नहीं दिख रहे थी, तो आप इस चीज़ को सुधार लें, अगर video clean नहीं आ रही हो तो, तो यहाँ पर देखिए, water और honesty, दोनों ही क्या है, water के है material noun, honesty क्या है, बस object noun, जियान रखें, यह दोनों ही uncountable noun है, यह दोनों ही क्या है, uncountable noun, अब एक चीज़ आध रखें, क्या बसक्ता नाउन और material noun, दोनों ही uncountable noun होती है, क्योंकि water क्या हो गया, material में आता है honesty का है abstract noun में तो आपको direct series के याद रखना है कि 5 noun में से जो 2 noun है कौन-कौन सी material noun और abstract noun material और abstract ये दोनों किस noun में आती है uncountable noun में अच्छा तो example देख लेते हैं थोड़ा सा example में देखे sugar क्या material है uncountable हो गई material noun के साथ uncountable noun ये दो प्रकार की noun हो गई milk क्या है material noun है milk material भी है और uncountable भी है जान रखिएगा अगर पूछा जाए कि milk क्या है what is a milk ठीक है आप डाइट ये भी कह सकते हैं कि milk तो दूद है लेकिन जहम grammar पढ़ेंगे तो milk के बारे हम क्या क्या बताएंगे super भाईया thanks for your compliment local voice team यहाँ पर देखें milk की हम अरब बात करें तो milk पहली बात क्या है noun है ये याद रखिएगा इन ओ यूएन इसके बाद noun तो है तो which type noun this is a material noun ये second type होगे इसका पहली बाद तो ये क्या है noun है उसके बाद material noun है क्योंकि मैं कल आपको बताया था material T-E-R-I-E-L होता है ठीक है उसके बाद आप बताओगे material के साथ-साथ ये uncountable noun भी है तेन स्रीज पता चल गई uncountable जब आप study में आगे बढ़ते जाओगे मेरे साथ आप पढ़ते जाओगे ठीक है तो आप बहुत सारी चीज़े ऐसे learn करते जाओगे देखो milk क्या है अगर आप से milk कोई पूछेगा तो क्या बताओगे this is a noun फिर which type noun this is a material noun and also which type noun uncountable noun it has three form इसके तीन प्रकार आप बता सकते हो milk क्या noun हो गया material noun हो गया uncountable noun ऐसे देखिए honesty honesty क्या है अब बताओ honesty तो honesty पहली बात क्या है noun है ठीक है फिर इसके बात क्या है ये abstract noun है भाव आचक संग्या है ठीक है abstract noun है और साथ ही साथ ये uncountable noun क्योंकि abstract noun और material noun abstract noun और material noun को किस में रखा गया है uncountable noun में understood समझ में आ रहा है ठीक है तो मैं इनको erase कर देता हूँ जल्दी से ठीक है अब देखिए भाई यहाँ पर रख भी दिया कि देखिए आपको याद रखना है क्या है याद रखना है कि material noun और abstract noun जितनी भी होती है किस में आती है uncountable noun के अंतर गत रहेंगी ठीक है ठीक है दिखिए uncountable noun में आपको material noun आ जाएगा material noun जैसे milk हो गया sugar हो गया oil हो गया abstract noun में क्या आ जाएगा honesty हो गया child हो गया boyhood हो गया इन सब चीजों के याद रखना है और वही countable noun में क्या हो जाएगा common noun आएगा اور collective noun तो common noun में क्या हो जाएगा जैसे boy हो गया ठीक है यहंपे boy लिग देता हूँ collective noun में क्या हो जाएगा जैसे police हो जाए class हो जाए मतलब जिनको आप गिन सकते हैं उनको बताना है और जिनको आप नहीं गिन सकते हैं उनको भी answer करना है तो देखता हूं कौन कितनी fast answer कर पाएगा तो यह रहे encircle at least 10 uncountable and countable nouns बहुत सारे यहां पर nouns लिखे गए हैं उन में से आपको 10 countable और 10 uncountable nouns बताना है और जितना fast हो सके उतना जल्दी बताना ठीक है तो यह देखिए यहां पर इतने सारे example रखे गए हैं decoration, kindness, woman, rice, infancy, animal, evidence, oil, bundle, poverty, humor, bottom, speed, touch, slavery, relationship, bravery, grandfather, freedom, kite, Jew, team, carpenter, ship, tomato, hair, cotton, pen, anger, library anger मतलों समझते हैं क्या होता है growth ठीक है anger, growth, library, iron, give me reply anybody can give me answer कोई भी answer कर सकता जल्दी दीजे answer एक एक करके answer तो send करते जाए countable समझ रहे हैं जिसको आप गिन सकते हैं उसको count करिए यहां पर ढूड़ी count कौन से ऐसे bird है search करिए जिसको आप count कर सकते हो ठीक है और जिनको आप नहीं किन सकते हैं उनको बताईए good countable noun में mango है very good push pen जी आगे बताईए एक तो मिल गए आपको next pen very good दो हो गए very good carry on और कोई very good दो तो मिले 8 होर करने countable के find out fast next जिदि आप पढ़ रहे हो और कुछ सीख रहे हो तो answer देके आप भी बता सकते हैं कि बास्तविक्ता में आपको समझ में आ रहा kite 3 very good 3 तो हो गए अभी आपको answer करने 7 और countable अभी हुए हैं 3 next give me answer ship ship it is truth ने answer दिया है ship very good which type noun ship बताये ship कौन सी नाउन है किस प्रकार की नाउन है और कौन से नाउन आप बताना चाहते हैं पहले countable और uncountable do very good noun तो है maybe आप countable बताना चाहते हैं क्या yes or no countable good carry on 2 हो गए आपके और उनके 3 हो चुके हैं आपको 8 choose करने है उनको 7 very good yes carry on carry on बेल्डन टोमेटो टीम बेरी गुड़ टीम भी है countable है चार तीन तीन चार हो गए पैंस गुड़ पैंस है क्या यहां पैंस पैंस तो था ठीक है next टोमेटो बेरी गुड़ चार चार हो गए पांच हो गए आगे बताईए पिन हो गया है टीम हो गया है और यहां से मैं रिस कर दूँ जो होता जाए उनको मैं कर लेता हूं ना मैंगो कर दिये लोग टीम कर दिये very good पिन कर दिये countable में और क्या के टोमेटो कर चुके हैं सिफ हो गया टीम हो गया जू भी कर चुके है ना काइट हो गया यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ दो और ग्रेंट फादर बेरी गुड आठ की बाद नो हो गया बंडल बंडल बिस टाइब नाउन इस बंडल गिम्म यह अंसर अगर आप यह बूलना चाहें कि बंडल काउंटेबल है देन आई मस्सेय दैट इस रॉंग एंसर बंडल इस नाट काउंटेबल नाउन नो नो यूर साइब यूर राइट बंडल इस अकाउंटेबल नाउन सही है काईट भी है काईट कहा था बंडल भी था ठीक है और काईट भेर इस काईट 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 यह काईट तो कर लिया ठीक है बंडल भी ठीक है ठीक है बंडल तो है और कोई किते हो गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस, दस हो गए नेक्स्ट आंसर करिए कारपेंटर ये भी सही है कारपेंटर भी आपका काउंटेबल नाउन है ये इस कारपेंटर, येस दस दस अपने गिन के बताईएगा दस हो जाएंगे तो अनकाउंटेबल बताने चालू कर दीजएगा ग्रैंट फादर, बेरी गूड, पुस्पेंजी ग्रैंट फादर तो है बुक, येस, इस टूथ बुक इस अकाउंटेबल, नेक्स्ट जब आप काउंटेबल नाउन का अंसर देने लगें तो आप कमेंट्स पहले कर दें कि काउंटेबल नाउन है उसके बद चालू करें काउंटेबल नाउन में आपको याद रखना कौन कौन सी नाउन आएगी material और material पलस, अब मुर्ष ट्रेट नाउन मेरे पूरे हुए, इस टूथ, ओके, डण next, अनकाउंटेबल नाउन water, बेरी गुड, water is uncाउंटेबल नाउन, सही है बेलकुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं आप लोग काइंडनेस अनकाउंटिवल ना दो बता चुकी है पुस्पेंजी दो बता चुकी वाटर हो गया, काइंडनेस हो गया चिक है, मैं कल आठ रूल बताया था अब श्ट्रेक नाउन को पहचानने के और आज पता चलेगा कि आप कल कितने अच्छे से पढ़े थे इट इस चुरूथ का कहना गुडनेस है ठेक है, गुडनेस तो सही है काइंडनेस हो गया, फिर इस गुडनेस गुडनेस भी है, राइट एंसर डेकोरेशन, वाटर, राइस, ओयल अबिर गुड, राइस भी है ओइल भी है, ठीक है, डेकोरेशन भी है बिर इगुड, अनकाउंटेऽल ने ऑविड Genius है, आइरन है, अबिर देम वाट, بिलकुद सही है आइरन, भी है, आइरन थो है ठीक है ओइल तो हो गया, ओविडेंस भी है एंसी लगा है रिवा फ्रीडम येस राइट फ्रीडम भी है एंगर एंगर बिल्कुल अनकाउंटेबल ना हो नहीं दददस हो गया एंफैंसी स्थी वाई इंफैंसी भेरी गुड कित्ते हो गया एक दो तीन चार पांच यहां पर किते हो एक दो तीन चार पांच हो गया छे साथ आठ नो लाइब्रेरी लाइब्रेरी इंफैंसी ठीक है इट रूथ और ब्रेवरी बहादुरी ठीक है बहादुर योगा और ब्रेवरी इंफैंसी ठीक है ठीक है गुड कॉटन चली बहुत अच्छा आपको समझ में आ गया है बेरी गुड आह अच एक लास यहाँ पर फिनिस करते हैं और नेकस्ट सेसर्शन में हम पढ़ेंगे नंबर पढ़ेंगे और नंबर के टाइस पढ़ेंगे relationship बिलकुल very good relationship भी है poverty भी है relationship तो आप छोड़ी दिये थे relationship हो गए एसा चाई भी लगा है और poverty भी है poverty क्यों है बताईए बताईए पहले poverty poverty और relationship क्यों है uncountable noun क्या कोई बताईगा कमेंट करिए आखिर क्यों है यह uncountable noun relationship पुस्पेंजी बताईए और poverty it is truth it is truth बताईए और यह थोड़ा नाम बदल दीजे it is truth बढ़ाट पटा नाम है थैंक्यू सो मच विल्कम चलिए आंसर अब नहीं करेंगे अब इस ट्रैक नाउन है क्यों है रीजन बताईए आप क्या देखके पता किया थे अगर स्ट्रैक नाउन है दोनों नाउन है विरिज गूट सही है आपको क्या यह थे लगा इसमें कि सही है वस्ट्रैक नाउन तो है क्यों है वस्ट्रैक नाउन कुछ पहचान बता थे हमें कल feeling भी है सई है feeling तो है आप लोग लगता है feeling there is feeling अच्छा feeling होने के कारण है वस ट्रेक नाउन लोग तेलिंग घू इलिंग